प्यारे छात्रों, मैं प्रदीप सर BIOLOGY गीतमाला में आपको ये गाना सुनाने जा रहा हूँ। इस गाने को ध्यान से सुनिए और BIOLOGY के नेक्स्ट टॉपिक के एक्सप्लेनेशन के बारे में बढ़िया से समझिए।
ये कली जब तलक फूल बन के खिले, इंतजार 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 करो।
प्रिय छात्रों, मैं प्रदीप सर आज आपको किंगडम फंगाई के क्लास एस्कोमाइसिटीज के कुछ एग्जाम्पल के बारे में समझाने जा रहे हैं। ध्यानपूर्वक आप देखिए, यहाँ लिखा हुआ है एस्कोमाइसिटीज, यानी ये किंगडम फंगाई का एक क्लास है एस्कोमाइसिटीज। ये इसका दूसरा नाम क्या होता है? ये कप्रोफिलस, यानी डंग लविंग होता है। ये ज़्यादातर ये कचरे के ढेर पर ही ग्रो करता है ये, इसलिए इसका नाम होता है कोप्रोफिलस डंग लविंग। इसका ये सैक फंगाई भी इसको बोलते हैं। बहुत दिन पहले मार्केट में एक गीत आई थी, बहुत ही चर्चित गीत थी, ये कली जब तक फूल बन के खिले इंतजार करो। ये गाना है, ये कली जब तलक फूल बन के खिले इंतजार करो। इसी पर ये एस्कोमाइसिटीज के कुछ एग्जाम्पल को बताया गया है। आप देखिए इसको, जैसे ये लिखा हुआ ये कली, ये से क्या है? ईस्ट है, सी से क्या है? क्लेविसेप्स है, ए से क्या है? एस्परजिलस है, एल आई से क्या है? ये पेनिसिलियम का एल आई लिया हुआ है, पेनिसिलियम है। और यहाँ इंतजार, एन से क्या है? न्यूरोस्पोरा, टी से क्या है? ट्रफल्स, और एक मोरल्स ऊपर से लिखा हुआ है। ये आपको सारे जो है एस्कोमाइसिटीज के एग्जाम्पल है। न्यूरोस्पोरा जो है जेनेटिक वर्क में यूज किया जाता है। ट्रफल्स एंड मोरल्स ये दोनों क्या है? एडिबल है, एडिबल फंगस हैं, और ये काफ़ी डिलीशियस होते हैं, न काफ़ी स्वादिष्ट होते हैं। पुनः इसको रिपीट करते हैं, ये BIOLOGY में आपको किंगडम फंगाई के क्लास एस्कोमाइसिटीज के कुछ एग्जाम्पल के बारे में इस गाने की सहायता से बताया जा रहा है। एस्कोमाइसिटीज को हम कॉप्रोफिलस भी बोलते हैं, यानी डंग लविंग होता है। ये ज़्यादातर गोबर या गंदे चीज़ों पर ग्रो करता है। यहाँ ये कली जब तक फूल बन के खिले इंतजार करो में लिखा हुआ है, तो ये से क्या है? ईस्ट है, सी से ये क्लेविसेप्स है, ए से एस्परजिलस है, एल आई से यहाँ पर पेनिसिलियम है, और यहाँ इंतजार, एन से आपको न्यूरोस्पोरा है, टी से आपको ट्रफल्स है, और एक मोरल्स है। ये आपको जेनेटिक वर्क में जो होता है, और ये आपको दोनों है इडिबल फंगस है, काफ़ी स्वादिष्ट होते हैं। यहाँ लिखा हुआ है no book, no notes, no confusion, only code. मतलब अगर ये कोड आपको याद है तो एस्कोमाइसिटीज का जो एनसीईआरटी बुक में एग्जाम्पल दिया हुआ है, इसके लिए किसी बुक की जरूरत नहीं, किसी नोट्स की जरूरत नहीं, किसी तरह का एग्जाम में आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। इलेवन ट्वेल्व मिलाकर पूरे एक हज़ार कोड है। एक कोड के लिए सिर्फ एक ही गाना बजता है। ऐसा नहीं होगा कि ये गाना पुनः फिर दूसरे किसी कोड के लिए रिपीट होगा, ऐसा हो नहीं सकता है। क्योंकि मेरा उद्देश्य आपका जो एग्ज़ाम पीरियड में कंफ्यूजन हो रहा है उस कंफ्यूजन को दूर करना। इस कोड को आप कह सकते हो कि ये कंफ्यूजन किलर ही है। ये आपको एग्ज़ाम पीरियड में जो कंफ्यूजन होता है, ये कंफ्यूजन होने नहीं देगा। पूरे ये आपको इलेवन ट्वेल्व मिलाकर एक हज़ार कोड है, उस पर ये सारे कोड बने हुए हैं। तो ये आपको Ascomycetes के हम एग्जाम्पल के बारे में इसमें समझाए हुए हैं, इसके बारे में और भी है, अगले वीडियो में इसमें और बताया जाएगा। तो आज का क्लास यहीं स्टॉप करते हैं। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए, भविष्य में सफल इंसान बनिए। नमस्कार।